हेलो और वेलकम टू study news. आज हम इस वीडियो में 28 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, नीति आयोग के एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 में शीर्ष पर कौन सा राज्य है? ऑप्शंस हैं हरियाणा, उत्तर प्रदेश, गुजरात या तमिलनाडु। तो गुजरात ने नीति आयोग के एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी गुजरात सही है। आप इस लिस्ट में देख सकते हैं। इस लिस्ट में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टॉप टेन में से छः राज्य कोस्टल राज्य हैं। कोस्टल मतलब तटीय राज्य है, जिसमें यहाँ पे टॉप पे गुजरात है, फिर महाराष्ट्र, तमिलनाडु। अगर लैंड लॉक्ड राज्य की बात करें तो लैंड लॉक्ड राज्य में राजस्थान ने टॉप किया है। और हिमालयन रेंज की बात करें तो इसमें उत्तराखंड टॉप पे है और ओवरऑल में गुजरात टॉप पे है। तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, चीफ मिनिस्टर विजय रूपाणी है और गवर्नर आचार्य देवव्रत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से गेंदबाज 600 टेस्ट विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं? ऑप्शंस है James Anderson, Dale Steyn, Tim Southee या ट्रेंट बोल्ट। तो इंग्लैंड के तेज गेंदबाज जेम्स एंडरसन ने 25 अगस्त 2020 को 600 टेस्ट विकेट लेने वाले इतिहास के पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। इन्होंने अपना 600वां टेस्ट विकेट पाकिस्तान के अजहर अली को आउट करके प्राप्त किया। इनसे पहले 800 टेस्ट विकेट के साथ श्रीलंका के मुथैया मुरलीधरन और ऑस्ट्रेलिया के शेन वॉर्न 708 विकेट के साथ और इंडिया के अनिल कुंबले 619 विकेट के साथ इनसे आगे हैं। लेकिन ये तीनों ही स्पिनर गेंदबाज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वुमेन्स इक्वालिटी डे कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 24 अगस्त, 25 अगस्त, 26 अगस्त या 27 अगस्त। तो वुमेन्स इक्वालिटी डे हर वर्ष 26 अगस्त को मनाया जाता है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। ये दिवस महिलाओं के मताधिकार के लिए मनाया जाता है। ये यूएसए में 1920 के दशक में अपनाए जा रहे 19वें संशोधन को याद दिलाता है, जिसमें महिलाओं को मताधिकार प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने प्रवासी श्रमिकों के लिए पारगमन घरों के निर्माण का फैसला किया है? ऑप्शन है हरियाणा, राजस्थान, उड़ीसा या कर्नाटका। तो कर्नाटका राज्य सरकार ने प्रवासी श्रमिकों के लिए पारगमन घरों के निर्माण का फैसला किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी कर्नाटका सही है। ये पारगमन घर स्पेशली प्रवासी श्रमिकों के लिए होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलोमी घटक ने सेवानिवृत्ति की घोषणा की है, ये किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शंस हैं टेबल टेनिस, चेस, क्रिकेट या बैडमिंटन। तो पोलोमी घटक ने सेवानिवृत्ति की घोषणा की है, ये टेबल टेनिस से संबंधित हैं, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए टेबल टेनिस सही है। सबसे सफल भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ियों में से एक पोलोमी घटक ने खेल से सेवानिवृत्ति की घोषणा की है। पोलोमी घटक सात बार की राष्ट्रीय चैंपियन भी हैं। इन्होंने 2006 में मेलबर्न में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स में और 2000 से 2008 के बीच कॉमनवेल्थ चैंपियन में भारत का प्रतिनिधि कर चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ ने किस महाद्वीप को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया है? ऑप्शंस है एशिया, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका या यूरोप। तो डब्ल्यू एच ओ ने अफ्रीका महाद्वीप को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी अफ्रीका सही है। इसकी घोषणा डब्ल्यू एच ओ के अफ्रीका के क्षेत्रीय निदेशक डॉक्टर मत्सडिसो मोइती ने की। उन्होंने इसे अफ्रीका के लिए एक ऐतिहासिक दिन बताया। अफ्रीका महाद्वीप में पिछले चार वर्षों से कोई भी पोलियो का मामला सामने नहीं आया था। डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल बुकर अवार्ड 2020 जीतने वाली सबसे कम उम्र की लेखक कौन बन गई हैं? ऑप्शंस है मैरी लूकस रिजनेवेल्ड, सौम्या स्वामीनाथन, श्रुति प्रकाश या अदिति राव। तो Marieke Lucas Rijneveld international Booker award 2020 जीतने वाली सबसे कम उम्र की लेखक बन गई हैं, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। ये नीदरलैंड से हैं और ये मात्र 29 साल की उम्र में इन्होंने इंटरनेशनल बुकर अवार्ड 2020 जीत लिया है। इन्होंने ये प्राइज़ अपनी book the discomfort of evening के लिए मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की महिलाओं द्वारा मुद्रा योजना के तहत लिए गए ऋण के मामले में शीर्ष पर हैं? ऑप्शंस है कर्नाटका, तमिलनाडु, गुजरात या उत्तर प्रदेश। तो तमिलनाडु राज्य की महिलाओं द्वारा मुद्रा योजना के तहत लिए गए ऋण के मामले में शीर्ष पर है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी तमिलनाडु सही है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की स्थापना के बाद से महिला उधारकर्ताओं को लगभग पाँच लाख करोड़ रुपए से अधिक ऋण दिए गए हैं। तमिलनाडु के बाद पश्चिम बंगाल और कर्नाटका का स्थान है। तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है, चीफ मिनिस्टर के पलानीस्वामी हैं और गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे बड़ी खसरा महामारी समाप्त किस देश ने की है? ऑप्शंस है Zimbabwe, Democratic Republic of Congo, Uganda या मोरक्को। तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो ने दुनिया के सबसे बड़े खसरा या मीज़ल्स के प्रकोप को समाप्त कर दिया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन भी सही है। खसरा या मीज़ल्स वायरस एक वाहक द्वारा खांसने या छींकने पर किसी के संपर्क में आने पर पूरे शरीर में फैल जाता है, जिसकी वजह से मेंटल डिसेबिलिटी, अंधापन या बहरापन और मृत्यु तक हो सकती है। डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की बात करें तो इसकी राजधानी किंशासा है। ये अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है और यहाँ के प्रेसिडेंट फेलिक्स सिलिम्बो हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल सप्ताह कब से कब तक मनाया जाएगा? ऑप्शंस हैं 24 से 28 अगस्त, 21 से 27 अगस्त, 19 से 23 अगस्त या 17 से 24 अगस्त। तो विश्व जल सप्ताह दिवस 24 से 28 अगस्त मनाया जाएगा। कोविड 19 महामारी के कारण विश्व जल सप्ताह 2020 को एक आभासी प्रारूप में मनाया जाएगा। इसके 2020 के संस्करण को स्वीडन के स्टॉकहोम में 23 से 28 अगस्त तक होने वाला था, लेकिन कोविड 19 की वजह से ये 24 से 28 अगस्त तक होगा। विश्व जल सप्ताह के तीसवें संस्करण का थीम है water and climate change accelerating action. तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.